नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam guru में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो के अंतर्गत हम जानेंगे वर्तमान में मतलब जनवरी 2020 में सभी राज्यपालों में कौन-कौन राज्यपाल नियुक्त हैं। साथ साथ हम जानेंगे कि हमने जितने भी केंद्र शासित प्रदेश है उनमें कौन उपराज्यपाल नियुक्त है। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को शुरू से आखिर तक पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि आने वाली परीक्षाओं में राज्यपाल एवं उपराज्यपाल संबंधित एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। मैं आपको सभी राज्यपालों की नियुक्ति दिनांक मतलब उनका कार्यकाल भी बताऊंगा, साथ साथ उनका नाम बताऊंगा और राज्यों की सूची बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा सबसे पहला राज्य देखिए, सबसे पहला राज्य है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के vartaman me rajyapal कौन है? तो याद रखिएगा बी डी मिश्रा जी अरुणाचल प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल है। अब इनका मैं कार्यकाल बताता हूं कि इन्होंने कार्यभार कब संभाला, तो इन्होंने संभाला है 3 अक्टूबर 2017 को ये अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल नियुक्त किए गए। कौन? बी डी मिश्रा जी। चलिए नेक्स्ट स्टेट देखते हैं दोस्तों। हमारा अगला स्टेट है असम राज्य। देखिए असम राज्य के वर्तमान राज्यपाल है जगदीश मुखी जी। कौन है? जगदीश मुखी जी। और इन्होंने अपना कार्यभार संभाला है 10 अक्टूबर 2017 को संभाला है जगदीश मुखी जी ने असम राज्य का कार्यभार, राज्यपाल है वहां के। चलिए नेक्स्ट स्टेट देखते हैं। नेक्स्ट स्टेट है हमारा आंध्र प्रदेश। देखिए आंध्र प्रदेश के जो राज्यपाल है वो है विश्वभूषण हरिचंदन। विश्वभूषण हरिचंदन जी है और उन्होंने अपना कार्यभार संभाला है 24 जुलाई 2019 को इन्होंने अपना कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट स्टेट है हमारा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल है। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल। और इन्होंने अपना कार्यभार संभाला है 29 जुलाई 2019 को। अभी हाल ही में 29 जुलाई 2019 को इनको राज्यपाल के पद पर नियुक्त किया गया है उत्तर प्रदेश के। चलिए नेक्स्ट स्टेट देखते हैं दोस्तों। हमारा अगला राज्य है उत्तराखंड। उत्तराखंड के वर्तमान राज्यपाल है बेबी रानी मौर्य जी और इन्होंने 8 जनवरी 2015 को अपना कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट स्टेट है हमारा ओडिशा। देखिए ओडिशा राज्य के वर्तमान राज्यपाल है गणेशी लाल जी और इन्होंने 29 मई 2018 को अपना कार्यभार संभाला है। नेक्स्ट राज्य है हमारा कर्नाटक। देखिए कर्नाटक के जो वर्तमान में राज्यपाल हैं वे है विजूभाई भाई विजूभाई वाला और इन्होंने अपना जो कार्यभार है वो संभाला है 1 सितंबर 2014 को। कब संभाला था? 1 सितंबर 2014 से ही वहां के राज्यपाल है कर्नाटक के। नेक्स्ट राज्य देखते हैं दोस्तों। हमारा अगला राज्य है केरल राज्य और केरल राज्य के वर्तमान राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान। और ये कब नियुक्त किए गए थे आरिफ मोहम्मद खान जी केरल के राज्यपाल? तो ये किए गए थे 6 सितंबर 2019 को। कब नियुक्त किए गए थे? 6 सितंबर 2019 को इनकी नियुक्ति हुई थी। चलिए अगला राज्य है हमारा गुजरात। देखिए गुजरात के जो वर्तमान राज्यपाल है उनका नाम है आचार्य देवव्रत। और आचार्य देवव्रत को कब नियुक्त किया गया था? उनको नियुक्त किया गया था 22 जुलाई 2019। कब नियुक्त किया गया था? 22 जुलाई 2019 को। नेक्स्ट है हमारा राज्य गोवा। देखिए गोवा के वर्तमान राज्यपाल है सत्यपाल मलिक जी और इनको कब नियुक्त किया गया था? 3 नवंबर 2019 को इनको गोवा के राज्यपाल के पद पर नियुक्त किया गया था। अब हम अगला देखते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य है। छत्तीसगढ़ राज्य के वर्तमान राज्यपाल अनुसुईया उइके जी हैं और इनको 29 जुलाई 2019 को राज्यपाल के पद पर नियुक्त किया गया था छत्तीसगढ़ के। चलिए अगला राज्य हमारा झारखंड राज्य। झारखंड राज्य के जो वर्तमान राज्यपाल है वो हैं द्रौपदी मुर्मू जी और इन्होंने 18 मई 2015 को शपथ ग्रहण की है। चलिए, और अभी इन्होंने किनको अभी शपथ दिलाई तो याद रखिए अभी वर्तमान में जो झारखंड के नए मुख्यमंत्री नियुक्त हुए हैं हेमंत सोरेन जी, इनको उन्होंने शपथ दिलाई है। चलिए नेक्स्ट है हमारा तमिलनाडु राज्य और तमिलनाडु राज्य के वर्तमान राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित जी और इन्होंने 31 अगस्त 2011 को शपथ ग्रहण की थी, तब से अब तक ये वहाँ के राज्यपाल है। नेक्स्ट स्टेट है हमारा तेलंगाना स्टेट और तेलंगाना स्टेट के वर्तमान राज्यपाल है तमिलसाई सुंदरराजन जी और ये है 8 सितंबर 2019 से इस पद पर नियुक्त है, कहाँ के? तेलंगाना के राज्यपाल के पद पर। चलिए नेक्स्ट है हमारे नागालैंड। देखिए नागालैंड के वर्तमान राज्यपाल कौन है? रविंद्र नारायण रवि जी। ये ना, नागालैंड के वर्तमान राज्यपाल है और इनको नियुक्त किया गया था 1 अगस्त 2019। कब से नियुक्त हैं ये? 1 अगस्त 2019 से नियुक्त है इस पद पर। चलिए अगला राज्य हमारा पंजाब राज्य और पंजाब राज्य के वर्तमान राज्यपाल है विजेंद्र पाल सिंह बदनौर। देखिए विजेंद्र पाल सिंह बदनौर जो कि पंजाब राज्य के वर्तमान राज्यपाल है और इनको नियुक्त किया गया था 22 अगस्त 2016 को। कब नियुक्त किया गया था? 22 अगस्त 2016 को। चलिए नेक्स्ट राज्य है हमारा पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल के हमारे वर्तमान राज्यपाल है जगदीप धनखड़ जी और इनको नियुक्त किया गया था 30 जुलाई 2019। कब नियुक्त किया गया था इनको? 30 जुलाई 2019 को। चलिए नेक्स्ट स्टेट है हमारा बिहार राज्य। देखिए बिहार राज्य के वर्तमान राज्यपाल है फागू चौहान जी और इन्होंने कब शपथ ग्रहण की थी? तो इन्होंने शपथ ग्रहण की थी 29 जुलाई 2019 को। कब की थी? 29 जुलाई 2019 को। हमारा अगला राज्य दोस्तों मणिपुर। देखिए मणिपुर राज्य के वर्तमान राज्यपाल है नजमा हेपतुल्ला जी और इन्होंने शपथ ग्रहण की थी 15 सितंबर 2014। देखिए 15 सितंबर 2014 से ये मणिपुर के राज्यपाल के पद पर नियुक्त है। चलिए देखिए दोस्तों अगला राज्य आता है हमारा मध्य प्रदेश और मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल है लालजी टंडन जी और इन्होंने शपथ ग्रहण की थी 29 जुलाई 2019 को इनको नियुक्त किया गया था राज्यपाल के पद पर, मध्य प्रदेश के राज्यपाल के पद पर। चलिए अगला राज्य है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की जो वर्तमान राज्यपाल है वो है भगत सिंह कोश्यारी। आपने बहुत नाम सुना होगा, जब अभी विधानसभा चुनाव चल रहे थे महाराष्ट्र में तो उस समय ये बहुत न्यूज़ में थे क्योंकि इन्होंने शपथ दिला दी थी रातों रात। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि इन्होंने इनको जो ये पद इन्होंने ग्रहण किया है वो 5 सितंबर 2019 से इस पद पर नियुक्त है और अभी हाल ही में वहाँ के मुख्यमंत्री भी चेंज हुए हैं, तो याद रखिएगा उद्धव ठाकरे जी। दो स्टेट के मुख्यमंत्री अभी हाल ही में चेंज हुए हैं, तो याद रखिए एक अपने महाराष्ट्र के चेंज हुए हैं उद्धव ठाकरे जी और झारखंड के हेमंत सोरेन। चलिए अगला राज्य हमारा मिजोरम। मिजोरम के हम आपको राज्यपाल बता देते हैं, तो मिजोरम के राज्यपाल हैं हाल ही में पी एस श्रीधरन पिल्लई। कौन है? पी एस श्रीधरन पिल्लई और इनको नियुक्त किया गया है 5 नवंबर 2019 से इस पद पर ये नियुक्त है। चलिए अगला राज्य हमारा मेघालय और मेघालय के वर्तमान राज्यपाल हैं तथागत राय जी और इन्होंने 6 जनवरी 2015 को ये कार्यभार संभाला है। अगला राज्य है राजस्थान और राजस्थान राज्य के वर्तमान राज्यपाल हैं कलराज मिश्र जी और इन्होंने 9 सितंबर 2019 को अपना पद ग्रहण किया है। अगला राज्य आता है सिक्किम। सिक्किम राज्य के वर्तमान राज्यपाल है गंगा प्रसाद जी और 26 अगस्त 2018 से इन्होंने अपना पद ग्रहण किया है। नेक्स्ट स्टेट है हमारा हरियाणा स्टेट और यहाँ के राज्यपाल है सत्यदेव नारायण आर्य, सत्यदेव नारायण आर्य और इन्होंने अपना पद ग्रहण किया है 22 अगस्त 2018 से ये हरियाणा के राज्यपाल पद पर नियुक्त है। दोस्तों हमारा अगला राज्य आता है हिमाचल प्रदेश और हिमाचल प्रदेश के जो वर्तमान राज्यपाल हैं वो है बंडारू दत्तात्रेय और इन्होंने 11 सितंबर 2019 को अपना पद ग्रहण किया है। चलिए अगला राज्य है त्रिपुरा राज्य और वहाँ के वर्तमान राज्यपाल है रमेश बेस और इन्होंने 29 जुलाई 2019 को, हाल ही में 29 जुलाई 2019 को अपना पद ग्रहण किया है। अब यहाँ पर हम कुछ केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल भी देख लेते हैं क्योंकि जो राज्य होते हैं वहाँ पर तो राज्यपाल होते हैं लेकिन जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं वहाँ पर उपराज्यपाल होते हैं, तो हम उनके बारे में भी जान लेते हैं। चलिए सबसे पहला हमारा जो केंद्र शासित प्रदेश है वो है अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह। वहाँ के उपराज्यपाल है देवेंद्र कुमार जोशी जी। देवेंद्र कुमार जोशी जी वहाँ के उपराज्यपाल है और 8 अक्टूबर 2017 से वहाँ के वे उपराज्यपाल है। नेक्स्ट हमारा केंद्र शासित प्रदेश है जो हाल ही में घोषित हुआ है जम्मू और कश्मीर, वहाँ के उपराज्यपाल हैं अभी हाल ही में गिरीश चंद्र मुर्मू जो कि वहाँ के उपराज्यपाल है और इन्हें नियुक्त किया गया है 31 अक्टूबर 2019 को। नेक्स्ट राज्य हमारा दिल्ली और दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल जी हैं और जिन्हें 31 दिसंबर 2016 को नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट है पुदुचेरी। पुदुचेरी के उपराज्यपाल कौन है? तो किरण बेदी जी वहाँ के उपराज्यपाल हैं और इन्हें नियुक्त किया गया है 29 मई 2016 से वहाँ के उपराज्यपाल है। साथ में मैं आपको बता दूं कि जो लद्दाख है, लद्दाख के उपराज्यपाल है राधा कृष्ण माथुर जी और इन्हें नियुक्त किया गया अभी हाल ही में 31 अक्टूबर 2019 को नियुक्त किया गया। तो दोस्तों हमने sabhi rajyo ke rajyapal और सभी केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल इस वीडियो में सीख लिए हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए, शेयर जरूर कीजिए। अगर आप इस तरह के और वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर दबा के रखें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।